चंद्रियान 3 की काम्याभी में होगी चंद्रियान 2 की बूमी का जाने चान की परिक्रमा लगा रहा आर्बिटर कैसे करेगा मदद लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि देश विदेश की जानकारी आपको मिलती रहे चंद्रियान 3 मिशन की काम्याभी में चंद्रियान 2 की एहम बूमी का होगी इसरो के एक शीश वेग्यानिक ने बताया कि चंद्रियान 3 में आर्बिटर नहीं होगा और चंद्रियान 2 के आर्बिटर से ही लेंडर और रोवर को जोड़ दिया जाएगा आर्बिटर से आकड़े इसरो को प्राप्त होंगे चंद्रियान 2 का आर्बिटर अभी चांद की परिक्रमा कर रहा है इस रो ने इस साल के आखरी या अगले साल के शुरू में चंद्रियान 3 लांच करने का एलान किया है इसके लिए तैयारी भी शुरू हो गई है चंद्रियान 2 के आर्बीटर का कार्यकल बढ़ाने की कोशिश की जा रही है वेग्यानिकों ने बताया कि चंद्रियान 3 में सिर्फ लेंडर और रोवर होगा लेंडर को सीधे चांद पर उतारा जाएगा जबकि चंद्रियान 2 में आर्बीटर और रेंडर अलग हुए हैं और चांद पर उतर से समय लेंडर क्रेश हो गया इसलिए चंद्रियान 3 की योजना में बदलाव किया गया है जिसका ऐलान कर चुका है इसरो के अनुसार चंद्रियान 2 में आर्बीटर और लेंडर का कार्य अलग-अलग था इनमें पेलोट भी अलग-अलग थे यदि लेंडर चांद की सतब पर उतर जाता तो उसे रोवर अलग होता और रोवर चांद पर चल कर आंकड़े एकत्र करता ये आंकड़े आर्बीटर के जरिये इस रोव के पास पहुचने थे चंद्रियान 3 में लेंडर और रोवर के पेलोट आकड़ो को दर्ती पर बेजने के लिए आर्बीटर की जरुत होगी तब चंद्रियान 2 के आर्बीटर को इससे कनेक्ट किया जाएगा इस रोव वैग्यानिकों ने कहा कि चुनोती पूर्ण है लेकिन इस पर कार्य शुरू कर दिया गया है सबसे पहले हम यह सुनिश्चित करेंगे कि आर्बीटर के कार्यकाल को बढ़ाया जाए पिछले साल जुलाई में आर्बीटर लांच हुआ था तब इसका कार्यकाल एक वर्ष निर्दारित था पर अब इसे तीन सा साल तक बढ़ाना जरूरी है तब ही चंद्रियान तीन में इसका इस्तेमाल हो पाएगा अभी आर्बीटर के उपकरण सही कार्यकर रहे हैं वह प्रोग्रामी में कुछ तबदीलियां करके इसमें बदलाव किया जाएगा यदि आर्बीटर के उपकरण में खराबी नहीं आ क्या जात।